Hyderabad की Engineering स्टूडेंट स्वप्ना के लिए इस बार दिवाली काली साबित हुई। दरअसल दिवाली पर आतिशबाजी के दौरान स्वप्ना ने अपनी एक आंख खो दी। दिवाली की रात स्वप्ना अपने हॉस्टल की Balcony में खड़ी थी, उसी दौरान एक rocket आकर उसकी आंख में घुस गया। मिली जानकारी के अनुसार घटना Hyderabad के इब्राहिमपट्टनम इलाके की है। यहाँ के गुरु नानक Engineering कॉलेज के हॉस्टल में गुरुवार को स्टूडेंट्स दिवाली पर आतिशबाजी कर रहे थे। ये लड़की अपने हॉस्टल की Balcony में खड़ी थी। इसी दौरान एक स्टूडेंट ने rocket चलाया जो स्वप्ना की आंख में जाकर फटा। बताया जा रहा है कि स्वप्ना गर्ल्स हॉस्टल की Balcony में खड़े होकर आतिशबाजी देख रही थी। हादसा इतना भयानक था कि स्वप्ना की आंख फूट गई और उससे खून टपकने लगा। इसके बाद स्वप्ना को तत्काल महेंदीपट्टनम के सरोजनी देवी हॉस्पिटल ले जाया गया, लेकिन उसकी आंख नहीं बच सकी। अभी स्वप्ना का इलाज चल रहा है। rocket फटने के कारण उसे गंभीर चोटें आई हैं। दिवाली के दिन आतिशबाजी से अब तक Hyderabad में 25 लोगों के घायल होने की खबरें आई हैं। इस बारे में सरोजनी देवी हॉस्पिटल की डॉक्टर वी पद्मावती ने बताया कि 18 साल से भी कम उम्र के बच्चे आतिशबाजी में सबसे ज्यादा घायल हुए हैं। करीब 8 लोगों को गंभीर चोटें आई हैं।